Welcome back to Amoeba Classes मेरे प्यारे प्यारे बच्चों। मैं हूं आपका अपना आसिफ सर, और जैसा कि आपको पता है हम डिस्कस कर रहे थे प्लांट फिजियोलॉजी, जिसमें हमने पढ़ा था absorption of water by roots, जिसमें हमने कई सारे टॉपिक डिस्कस किए थे जैसे कि ऑस्मोसिस, इम्बाइबिशन और डिफ्यूजन हो गया। तो आज जो हम टॉपिक डिस्कस करने वाले हैं बच्चे वो है tonicity. तो आज हम डिस्कस करेंगे hypertonic solution, hypotonic solution, isotonic solution की ये सब क्या होता है। तो अगर आपने इस Amoeba Classes चैनल को यूट्यूब पर सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन दबा लें, क्योंकि यहाँ पर रोज क्लास 9th और 10th से रिलेटेड ICSE Biology की वीडियोस अपलोड होती रहती हैं। तो बिना किसी टाइम वेस्ट किए तो चलिए पढ़ाई शुरू करते हैं। चलिए तो हाँ, आहाना लिख रही है also don't forget to press the bell icon. तो बच्चे बेल आइकन भी दबा लेना सब्सक्राइब करने के बाद। <coughs> चलो भाई आ, शुरू किया जाए फिर। और आ, sir tomorrow timeline was very helpful. हाँ, जो डिटेल्स अगर आप यूट्यूब पर देख रहे हो तो डिस्क्रिप्शन में बच्चे टाइम स्टैम्प डाला होगा, तो आप उस टाइम स्टैम्प पर क्लिक करके सीधे अपने टॉपिक पर आ सकते हो। तो आपको सर्च करने में आसानी नहीं होगी और पूरा लेक्चर सुनने की भी ज़रूरत नहीं, जो छोटे छोटे टॉपिक्स हैं उनको आप सर्च कर सकते हो। चलो, तो हमें लग रहा है ऐसा कि हैंग हो रहा होगा क्योंकि सीपीयू यूसेज बहुत बढ़ जाता है, ये यूट्यूब वालों के लिए बोल रहे हैं एक्चुअली। हाँ हाँ, 98% सीपीयू यूसेज चल रहा है और इसमें हमारा जो ओबीएस है, ओहो 54%, 65। हाँ हाँ हाँ, चलिए तो शुरू करते हैं बिना टाइम वेस्ट किए आगे बढ़ते हैं। बहुत गपशप हो गई और 12:27 भी हो चुका है। Sir use I ten, I seven tenth generation. बेटा इतने पैसे नहीं है खरीदने के हमें, अभी <laughs> जो, जो है उससे काम चलाना पड़ता है। चलिए दुआ करो तुम लोग आगे फ्यूचर में अच्छा अपन पीसी और लैपटॉप ले लें ताकि ऐसी दिक्कत ना आए। चलो भाई, तो 55 स्टूडेंट्स हो चुके हैं, 12:27 हो चुका है। आज का टॉपिक हमें शुरू करना है, तो चलिए शुरू किया जाए। <coughs> हाँ जी, तो लोगों को दिख गया और अब आगे बढ़ते हैं अपनी ब्लैंक स्क्रीन पर और आ, शुरू करते हैं फटाफट से। अरे भाई जूम हो जा। आ, हाँ जी, चलिए, सो ऑल सेट। मतलब तुम लोगों ने वैसे ही पंद्रह मिनट ले लिए पचपन स्टूडेंट्स होने में, हद है। मतलब जो क्लास पंद्रह मिनट पहले शुरू करनी थी तुम लोग इतना लेट करवा दिया। चलो आज बच्चे हम पढ़ने वाले हैं tonicity, T O N I C I T Y। क्या पढ़ने वाले हैं? tonicity.
tonicity का मतलब समझो, एक सिंपल सा ऐसे मतलब समझो, फ्लेक्सिबिलिटी। क्या बेटा? फ्लेक्सिबिलिटी की जो <coughs> सेल होता है, सेल की जो मेम्ब्रेन होती है बच्चे, ये मेम्ब्रेन कैसी होती है? बहुत ही ज़्यादा लचीली होती है, है ना, समझते हो ना, लचीली, लची, लालची नहीं, लचीली, मतलब कि वो इस तरीके से amoeba की तरह क्या होती है, फ्लेक्सिबल होती है, <coughs> राइट। बट प्लांट सेल की हम बात करें तो प्लांट सेल जो है इतना ज़्यादा फ्लेक्सिबल नहीं होता है। क्यों भाई? प्लांट सेल में ऐसा क्या होता है जिसकी वजह से ये प्लांट सेल इतना फ्लेक्सिबल नहीं होता? क्यों? क्योंकि यहाँ पर प्रखर ने एकदम सही जवाब दिया, क्योंकि यहाँ पर आ, उसके पास क्या होती है बच्चे, सेल वॉल, और सेल वॉल का काम होता है कि उस सेल को क्या देना, रिजिडिटी, जिसकी वजह से उसका कुछ ऐसा रिजिड शेप बन जाता है। तो अंदर हो जाती है क्या, सेल मेम्ब्रेन, ये हो जाएगी, ये हो गई क्या, सेल वॉल, ये क्या हो गया <coughs> सेल मेम्ब्रेन, और ये ऐसे बड़ा सा ये क्या हो गया, वैक्यूल, ये क्या हो गया बच्चे, वैक्यूल, और यहाँ कोने में न्यूक्लियस, और यहाँ बाकी के छोटे मोटे छोटे मोटे सेल ऑर्गेनल्स, ठीक है। <coughs> तो अब tonicity क्या है? tonicity है सिंपल सा कि भाई अगर सोल्यूशन जो है, मान लीजिए अगर हम सोल्यूशन की बात करें और उस सोल्यूशन में हम सेल पटक दें, सेल डाल दें, तो यहाँ पे जैसे कि हमने लॉ ऑफ नेचर पढ़ा था बच्चे, लॉ ऑफ नेचर हमें हमने क्या पढ़ा था कि कोई भी चीज़ है वो हमेशा हाई हाई से कहाँ जाती है बच्चे, लो की तरफ, और ये तब तक जाएगी जब तक उस सिस्टम में क्या ना आ जाए, इक्विलिब्रियम ना आ जाए, ठीक है। हमेशा हाई टू लो बिना एनर्जी का यूज करे तब तक ऐसा होगा जब दोनों सिस्टम इक्विलिब्रियम में ना हो जाए, दोनों बराबर ना हो जाए। तो यहाँ पे अगर मान लीजिए सोल्यूशन है, ये हमने बीकर लिया और इसमें हमने क्या डाल दिया, सोल्यूशन डाल दिया, अभी डिस्कस करेंगे डिटेल में हम कुछ एक दो मिनट के बाद ही, और इसमें हमने क्या पटक दिया, सेल पटक दिया। तो अब भाई सेल से उसका जो सेल सैप है वो बाहर जाएगा या सोल्यूशन से जो पानी है वो अंदर जाएगा, तो क्या चेंजेस आने वाले हैं, एक्स ऑस्मोसिस होगा कि एंड ऑस्मोसिस होगा, ये सब आज हमें पढ़ना है। <coughs> तो इसके बेसिस पर बच्चे, इसके बेसिस पर हमें तीन टाइप के सॉल्यूशंस मिलते हैं। पहला सॉल्यूशन जो है वो है हाइपोटोनिक सॉल्यूशन। पहला सॉल्यूशन को हमने क्या नाम दिया, हाइपोटोनिक। दूसरे को हमने क्या दे दिया, हाइपरटोनिक। टॉनिक क्या आया, tonicity. हाइपो का मतलब क्या होता है भाई, कम। हाइपर का क्या मतलब होता है, ज्यादा, ठीक है, हाइपरटोनिक सॉल्यूशन। और तीसरा आता है क्या, आइसोटोनिक सॉल्यूशन। और आइसो का मतलब क्या होता है बेटा, सेम टू सेम, है ना। <coughs> तो अब हमें समझना है कि भाई अगर जो सेल है, ध्यान से सुनना, अब हमें समझना क्या है कि जो सेल है, अगर हम सेल को हाइपोटोनिक सोल्यूशन में डालें तो क्या होगा, अगर हम सेल को हाइपरटोनिक सोल्यूशन में डालें तो क्या होगा, अगर हम सेल को आइसोटोनिक सोल्यूशन में डालते हैं तो क्या होगा। तो आज हमें ये सीखना है, ठीक है। तो सीखने के लिए आ, सिंपल कंसेप्ट के साथ शुरू करते हैं। अगर आप कंसेप्चुअली इस चीज़ों इन चीज़ों को आ, सीखोगे तो बड़ी अच्छी तरीके से आपको चीज़ें समझ में आती जाएंगी, ठीक है। तो चलिए <coughs> शुरू करते हैं। देखो आइसोटोनिक की बात करें तो यहाँ पे आइसोटोनिक एक लाइन में शुरू करते ही साथ खत्म कर रहे हैं हम कि आइसोटोनिक में सेल सेप का जो कंसंट्रेशन होगा वो इक्वल होगा सॉल्यूशन के कंसंट्रेशन के साथ, ठीक है। आइसोटोनिक का मतलब ही होता है तो ना ही सेल के अंदर पानी जाएगा ना ही सेल से बाहर पानी जाएगा, मतलब कि इस कंडीशन में ना ही एंड ऑस्मोसिस होगी और ना ही एक्स ऑस्मोसिस होगी। तो आइसोटोनिक की कहानी यहीं पर क्या हो जाती है, खत्म हो जाती है कि आइसोटोनिक सोल्यूशन में कोई एक्सचेंज ऑफ सॉल्वेंट नहीं होगा, ठीक है। तो अब जो हमें बच्चे बात करनी है, किसकी बात करनी है, हाइपरटोनिक और हाइपोटोनिक। <coughs> तो समझते हैं, सबसे पहले हम समझेंगे हाइपरटोनिक सोल्यूशन। क्या बच्चे, हाइपरटोनिक सोल्यूशन, ठीक है। शुरू के पांच मिनट में कंसेप्ट ही कंसेप्ट भरा हुआ है, सिर्फ कंसेप्ट है, और अगर आप ये कंसेप्ट सीख गए तो फिर कैसा भी क्वेश्चन आ जाए बच्चे, बड़े ही आराम से आप इसको सॉल्व कर पाओगे। <coughs> सुनना ध्यान से, हाइपर का मतलब क्या होता है, ज्यादा, ठीक है, ज्यादा tonicity किसमें, सॉल्यूशन में। अब यहां पे जो कंसेप्ट है वो है ज्यादा tonicity सॉल्यूशन में किसकी, ठीक है। सॉल्यूशन क्या होता है, सॉल्यूशन में बच्चे दो चीजें होती हैं, सॉल्वेंट होता है और सॉल्यूट होता है। यहां पे हम ज्यादा बात कर रहे हैं सॉल्यूट की बात कर रहे हैं, किसकी बात कर रहे हैं बच्चे, सॉल्यूट की, ठीक है। यहां कंसेप्ट, यही कंसेप्ट है। जब भी आप टर्म सुनो हाइपरटोनिक सॉल्यूशन, तो सॉल्यूशन में कौन ज्यादा, सॉल्यूट ज्यादा, ये अपने ड्रिल मशीन से अपने दिमाग में डाल लो।
यहां पे कंफ्यूज होते हैं बच्चे, अभी तो सीख जाओगे, एक दो महीने बाद कंफ्यूज हो जाओगे, यार हाइपर मतलब ज्यादा, बट ज्यादा क्या, सॉल्वेंट ज्यादा कि सॉल्यूट ज्यादा। तो बच्चे यहां पर हमने आपको क्या बताया, क्या ज्यादा, सॉल्यूट ज्यादा, ठीक है। यहां पर एक बच्ची ने, श्रिया ने लिखा है हाइपर मतलब हायर सॉल्यूट कंसंट्रेशन। तो अगर अपन इंग्लिश में लिखें इस चीज को तो हायर किसका कंसंट्रेशन है बच्चे, सॉल्यूट का कंसंट्रेशन है इन सॉल्यूशन। बस जो हम आपको सिखाना चाह रहे हैं वो ये है बच्चे, सॉल्यूट की जगह दिमाग में सॉल्वेंट मत घुसेड़ देना, ठीक है। Sir is there any trick here? हाँ बिल्कुल ट्रिक होगी, आगे आगे ट्रिक आएगी, बट अभी बस दिमाग में ये डालो कि हाइपरटोनिक सोल्यूशन की जब भी बात करें तो हमें ज्यादा किसकी बात करना है, उस सोल्यूशन में सॉल्यूट की बात करना है कि उस सोल्यूशन में सॉल्यूट का कंसंट्रेशन क्या है, ज्यादा है। सिंपल सी बात है, ठीक है। <clears throat> अब इसका उल्टा किस में हो जाएगा, हाइपोटोनिक सोल्यूशन में। हाइपोटोनिक सोल्यूशन में क्या मतलब, हाइपो का क्या मतलब, कम, क्या कम, सोल्यूशन में कम, सोल्यूशन में क्या कम बच्चे, सॉल्यूट कम, है ना। तो हाइपो का मतलब कम, तो सोल्यूशन में अगर सॉल्यूट का कंसंट्रेशन कम है बच्चे, लेस है, तो हम क्या बोलेंगे उसे, हाइपोटोनिक सोल्यूशन, मतलब कि less solute concentration in solution. <coughs> समझे? बस ये कंसेप्ट था। फिर से इसको रिवाइज करते हैं। हाइपर का मतलब कौन ज्यादा बच्चे, सॉल्यूट ज्यादा। हाइपो का मतलब कौन कम बच्चे, सॉल्यूट कम। किसमें कम बच्चे, सॉल्यूशन में कम होता है। यहां तक समझ में आया बेटा? ठीक है ना। चलो यहाँ तक सभी को समझ में आया है। स्क्रीन जैसे ही अगर गलती से गायब हो जाए तो बच्चे पिन करना मत भूलना, पिन करना सभी लोग सीख चुके हैं कैसे पिन करते हैं। ये चीज आपको समझ में आ गई। दोबारा से रिवाइज कर रहे हैं बच्चे, इस पे हम इतना फोकस क्यों कर रहे हैं, क्योंकि यही कंसेप्ट है और इस कंसेप्ट को अगर आप एक साल के लिए सीख गए अपने बोर्ड एग्जाम के लिए तो बोर्ड का कोई सा भी क्वेश्चन हो आप बहुत अच्छी तरीके से इससे रिलेटेड क्वेश्चन को सॉल्व कर सकते हो। ठीक है भाई, मुकुल साहू अपने एग्जाम के एग्जाम्पल के लिए तैयार रहना मुकुल साहू तुम, ठीक है ना, क्योंकि बहुत जल्दी बहुत मजा आने वाला है और मुकुल की तो फिर बात ही अलग है। <clears throat> ठीक है, चलो तो यहाँ पे इतना हम समझ गए हैं, तो अगले आगे अब इसको हम कंसेप्चुअली समझ चुके हैं तो आगे बढ़ते हैं। ठीक है, चलिए तो <clears throat> यहाँ पर आते हैं। सबसे पहले ये लेट लतीफ कौन बच्चे आ रहे हैं भाई, कृतिका शर्मा, ये मुकुल ही है शायद। चलो तो यहाँ पे बच्चे <clears throat> आगे बढ़ते हैं, अब समझते हैं कंसेप्ट।
आप लोग आंसर देते जाओगे, यहाँ पर हम डायग्राम बनाते जाएंगे, ठीक है। स्पेस अपने पास बहुत है तो बड़ा सा डायग्राम बना देते हैं। ये हमने क्या बना दी, बीकर, ठीक है। क्या बना दी, अच्छा कृष्णा शर्मा है ये, कृतिका शर्मा, ठीक है। तो ये हमने क्या बना दी, बीकर, ठीक है। इस बीकर में ध्यान से समझना, इस बीकर में हमने 70% सुक्रोज सोल्यूशन डाल दिया। कितना परसेंट? 70% सुक्रोज सोल्यूशन डाल दिया। तो कैलकुलेशन के मुताबिक आप ये चीज क्या कर चुके हो, सीख चुके हो कि 70% क्या है, शुगर, और 30% क्या है बच्चे, जल्दी से बताओ कमेंट्स में कि 30% क्या है, वाटर, ठीक है। अब इसमें हमने क्या किया, एक सेल, सेल लिया और उस सेल को हमने डाल दिया। कलर चेंज कर लेते हैं सेल के लिए, अरे हो जा भाई कलर चेंज, हाँ जी। एक सेल लिया हमने, उस सेल को डाल दिया, ठीक है। प्लांट सेल, एनिमल सेल, अभी वो टेंशन मत लो, बस एक सेल समझ लो। और <clears throat> सेल के अंदर क्या होगा भाई, फ्लूइड होगा। चलो प्लांट सेल अगर हम ले लेते हैं तो यहाँ पे डबल मेम्ब्रेन बन जाएगी, एक सेल वॉल हो जाएगी, एक सेल मेम्ब्रेन हो जाएगी, और फिर यहाँ पर हमें एक बड़ा सा इस तरीके से ऐसा साइज का क्या मिल जाएगा, वैक्यूल। और वैक्यूल के अंदर क्या भरा रहता है बच्चे, सेल सेप। सभी जानते हैं भाई, क्लास 9th में फर्स्ट चैप्टर आपने वैक्यूल के सेल ऑर्गेनेल में पढ़ा है कि fluid that is filled in the vacuole is called cell sap. And what is the membrane of the vacuole called? देखते हैं सबसे पहले कौन जवाब देता है, टोनोप्लास्ट, ठीक है भाई, ऋषि का, नेती ने, नेती ने जवाब दिया, और ठीक है अब तो काफी बच्चे आंसर देने लगे हैं, तो टोनोप्लास्ट बोलते हैं। <clears throat> यहां पे हमने लिखा, ध्यान से समझना, यहां हमने लिखा 30% सुक्रोज। क्या लिखा बच्चे हमने, 30% सुक्रोज। इतना लिखते ही साथ, इतना लिखते ही साथ आप हमें ये बताओ, यहाँ पे 30% सुक्रोज सोल्यूशन लिख दिया, ये हमने 30% सुक्रोज लिख दिया। अब सेल, अब ध्यान से सुनना, ये सेल जिस सोल्यूशन में पड़ा हुआ है वो क्या है, उसमें कितना है, 70% सुक्रोज। अब इस <coughs> इस परसेंटेज का ब्रेकडाउन करते हैं जल्दी से। तो 70% क्या हो गई बच्चे, शुगर, या शुगर की जगह हम लिख देते हैं सल्यूट। और बच्चे 30% क्या है यहाँ पर, सॉल्वेंट, जो कि क्या है, वाटर, ठीक है। सेल सेप के अंदर का हम ब्रेकडाउन कर देते हैं, तो यहाँ पर 30% बच्चे क्या है, शुगर, और यहाँ पर 70% क्या है बेटा, वाटर।
आप हमें इस डायग्राम को देखते हैं कौन आंसर देता है। जितने सीनियर्स यहाँ पर जुड़े हुए हैं कोई भी अपना मुंह नहीं खोलेगा, सिर्फ अपने जूनियर्स को जो फर्स्ट टाइम सीख रहे हैं उन्हें आंसर देने देना। तो क्वेश्चन ये है बच्चे, इस डायग्राम को देखकर आप हमें ये बताओ कि ये जो सेल है ये सेल कौन से सोल्यूशन में पड़ा हुआ है, कौन से सोल्यूशन में रखा हुआ है, ये हाइपरटोनिक सोल्यूशन में रखा है या हाइपोटोनिक सोल्यूशन में रखा है, आप बताएंगे जवाब इसका। ठीक है, तो सभी बच्चों का जो जवाब आ रहा है वो आ रहा है क्या, हाइपरटोनिक सोल्यूशन, जो कि बिल्कुल ही कैसा जवाब है, सही जवाब है कि गलत जवाब है? ये जवाब एकदम <laughs> चलो ये जवाब जो आंसर आपने दिया ये एकदम सही जवाब है। इसका रीजन क्या है, क्योंकि बच्चे हमने जैसे कि आपको सिखाया कि hypertonic solution is a solution जिसमें सल्यूट का जो कंसंट्रेशन है वो क्या होता है, ज्यादा, किसके कंपैरिजन में, सेल के सोल्यूशन के कंपैरिजन में। ठीक है, जब भी बच्चे हम हाइपरटोनिक हाइपोटोनिक सोल्यूशन की बात करते हैं हम हमेशा कंपैरिजन करते हैं। ठीक है, तो यहां पर बच्चे हम कंपैरिजन क्या कर रहे हैं, यहां पर हम कंपैरिजन कर रहे हैं इस सोल्यूशन का किससे, सेल के कंसंट्रेशन के साथ। तो क्योंकि आप यहां पर बच्चे 70% क्या देख रहे हो, सल्यूट देख रहे हो, और यहां सेल के अंदर सल्यूट कितना है, सिर्फ 30% क्या है, सल्यूट है। तो कंसंट्रेशन ज्यादा सल्यूट का कहाँ है, बीकर के अंदर, इसीलिए ये सेल जो पड़ा है ये कौन से में पड़ा है बच्चे, हाइपरटोनिक सॉल्यूशन में ये सेल पड़ा हुआ है। ठीक है, अब आप हमें अपने कल वाले जो कल हमने पढ़ा था उसको कंसेप्ट लगाओ और यहां पर ध्यान से समझना। <clears throat> अब यहां पे बच्चे सल्यूट ज्यादा है, सॉल्वेंट कम है, 30% वाटर है बीकर में। सेल के अंदर पानी कितना है, 70%। तो सेल के अंदर 70% पानी है, बीकर के अंदर 30% पानी है, तो पानी बच्चे सेल से बाहर निकलेगा या पानी सेल के अंदर जाएगा, आप हमें बताओ भाई। तो यहां पे क्या होगा, एक्स ऑस्मोसिस होगा। जो पानी होगा वो क्या होगा, सेल से बीकर की तरफ जाएगा। क्यों? क्योंकि बेटा पानी 70% है ना सेल के अंदर, तो ये पानी क्या होगा बच्चे, बाहर निकलेगा। ठीक है, ये पानी क्या होगा, बाहर निकलेगा, और प्रोसेस का नाम क्या होगा, एक्स ऑस्मोसिस। प्रोसेस का नाम क्या होगा, <coughs> एक्स ऑस्मोसिस। तो यहां पर अब बोर्ड के कुछ कीवर्ड सुनना, बोर्ड के कुछ कीवर्ड्स आप सुनोगे। कीवर्ड्स क्या हैं कि सेल।
कहां रखा हुआ है? Cell kept in hypertonic solution, पहला स्टेप, ठीक है। तो अगर सेल हाइपरटोनिक सोल्यूशन में रखा है तो कौन सा प्रोसेस हुआ? एक्स ऑस्मोसिस, मतलब कि सेल के अंदर का जो पानी है वो क्या हो रहा है? बाहर निकल रहा है। अब बच्चे सेल के अंदर का पानी बाहर अगर निकलेगा तो सेल क्या करने लगेगा? सुकुड़ने लगेगा, श्रिंक करने लगेगा। तो सेल क्या होने लगा बच्चे? श्रिंक करने लगा, सुकुड़ने लगा। और इस श्रिंक होने के प्रोसेस को बच्चे हम क्या बोलते हैं? प्लाज्मोलिसिस। क्या बोलते हैं बच्चे? प्लाज्मोलिसिस बोलते हैं। इस प्रोसेस को क्या बोलते हैं? प्लाज्मोलिसिस। और श्रिंक के लिए हमारे पास एक कीवर्ड है, यहां हम यूज करते हैं क्या? फ्लैसिड। कि जब हमने सेल को एक हाइपरटोनिक सोल्यूशन में रखा तो सेल में एक्स ऑस्मोसिस हुआ, जिसकी वजह से सेल फ्लैसिड होने लगा, श्रिंक होने लगा। किस प्रोसेस, इस पूरे प्रोसेस को हमने क्या बोला? प्लाज्मोलिसिस। तो यहां पे सेंटेंस सुनना बच्चे ध्यान से। When a cell is kept in hypertonic solution, plasmolysis took place. Because of plasmolysis, exosmosis is taking place and the cell begins to shrink and it becomes what? Flaccid. और अल्टीमेटली ये पूरा प्रोसेस खत्म होने के बाद जब सेल पूरा फ्लैसिड हो जाएगा तब हम बोलेंगे सेल इज प्लाज्मोलाइज्ड। क्या बोलेंगे बच्चे? Cell is now plasmolysed, plasmolysed cell. अब इतना दिमाग कौन लगाएगा एग्जाम के टाइम कि यार यहाँ पे आप मान लो दिमाग लगा रहे हो कि यहाँ सोल्यूशन कम, सुक्रोज ज़्यादा, सॉल्वेंट कम, ये ज़्यादा, तो क्या होने वाला है। तो यहाँ पे एक सिंपल सी ट्रिक है। ट्रिक क्या है, यहाँ पर एग्जाम्पल लेते हैं हम मुकुल साहू का। किसका एग्जाम्पल लेंगे बच्चे? एग्जाम्पल लेंगे मुकुल साहू का, ठीक है। किसका एग्जाम्पल? मुकुल साहू का। अब यहाँ पे क्या है, एग्जाम्पल ये है कि भाई जो मुकुल साहू की जो जीएफ है, ठीक है, जीएफ का मतलब आपको बच्चे क्या बताया था हमने? जीएफ का मतलब बताया था ग्लोमेरुलर फिल्ट्रेट। बट यहाँ पे बच्चे हम ग्लोमेरुलर फिल्ट्रेट की बात नहीं कर रहे हैं, वही वाली जीएफ की बात कर रहे हैं जो तुम लोग वाकई में सोच रहे हो, ठीक है। तो अब ये जो मुकुल साहू की जीएफ है बच्चे, ये मुकुल साहू की जीएफ छोटी छोटी बात पर क्या हो जाती थी? हाइपर हो जाती थी। हाइपर मतलब मुकुल साहू की जीएफ को क्या हो जाता था? छोटी छोटी बात पर क्या आ जाता था? गुस्सा आ जाता था।
अब गुस्सा आ जाता था तो बेचारे मुकुल साहू का हो गया क्या, ब्रेकअप। अब मुकुल साहू का ब्रेकअप हो गया तो अब वो जो जीएफ थी बच्चे, उसको हमने नाम क्या दे दिया, एक्स, है ना। तुम लोग तो एक्सपर्ट हो इन सब चीजों में, तो समझ ही रहे होगे। तो उसको हमने क्या नाम दे दिया, एक्स। तो मुकुल साहू को एक बहुत अच्छी ट्रिक आई, क्या, कि मुकुल साहू की जो गर्लफ्रेंड थी भाई, जीएफ थी, वो छोटी छोटी बात पे क्या हो जाती थी, हाइपर हो जाती थी, और हाइपर होने की वजह से ब्रेकअप हो गया और वो क्या बन गई, एक्स बन गई। तो यहाँ पे बेटे हमारे पास एक बहुत ही प्यारा सा खूबसूरत सा एक टर्म जनरेट हुआ, हाइपर एक्स। और इस हाइपर एक्स से हम क्या समझे कि जब भी हम सेल को बेटा हाइपरटोनिक सॉल्यूशन में रखेंगे तो क्या होगा बच्चे, कौन सा प्रोसेस होगा बेटा, एक्स ऑस्मोसिस। कौन सा प्रोसेस होगा, ex osmosis. Okay, so whenever, ध्यान से समझना, <laughs> whenever a cell is kept in hypertonic solution, ex osmosis take place. और जैसे ही आपके दिमाग में स्ट्राइक कर गया कि भाई एक्स ऑस्मोसिस हो रहा है, आगे के प्रोसेसेस आपके दिमाग में अपने आप आ जाएंगे। तो यहाँ पे एग्जाम में बच्चे कैसा भी क्वेश्चन आए और आपने देखा कि भाई एक सेल है, सेल को हाइपरटोनिक सोल्यूशन में रखा तो बताओ क्या होगा, तो अब आपको बेटा दिमाग का दही नहीं करना है कि सॉल्वेंट ज्यादा, वाटर कम, सुक्रोज ज्यादा, एक्स ऑस्मोसिस होगा कि हाई कि हाँ एंड ऑस्मोसिस होगा। सिंपल दिमाग में आना चाहिए कि सोल्यूशन है हाइपरटोनिक, तो आंखें खोल के आपको क्या लिख देना है, एक्स ऑस्मोसिस। और जैसे ही एक्स ऑस्मोसिस आपके दिमाग में आया तो यहां पे आपको क्लियर है कि ये वाले जो स्टेप्स हैं, एक्स ऑस्मोसिस होगा तो सेल श्रिंक करेगा, सेल फ्लैसिड हो जाएगा और प्रोसेस होगा प्लाज्मोलिसिस, और अल्टीमेटली हम कहेंगे कि सेल हो चुका है प्लाज्मोलाइज्ड। आंसर आपका खत्म। समझे? इतना सिंपल सा ये प्रोसेस था। ठीक है, मजा आया समझने में? तो 10 मिनट और हैं, अब हम समझेंगे हाइपोटोनिक सोल्यूशन। तो I hope बच्चे <coughs> आपको हाइपरटोनिक सोल्यूशन बड़ी अच्छी तरीके से समझ में आ चुका होगा। तो अगर ठीक है कोई एक पर्सन जो अपना हेडफोन लगाया हुआ है, कोई भी इंटेलिजेंट पर्सन जिसको अच्छी तरह समझ में आया, वो अपना माइक ओपन कर सकता है और हमें बता सकता है कि भाई वो कौन बोल रहा है। तो उससे हम एक सिंपल सा क्वेश्चन पूछना चाहते हैं, तभी तो पता चलेगा कि मतलब समझ में आया कि नहीं। तो कौन है वो, प्रखर गुप्ता की चिराग या कोई और? कोई है रेडी?
कोई रेडी है भाई? मेरे पीसी में माइक नहीं है। चलो तो यहाँ पर कोई सीनियर रेडी है भाई, यश वर्मा या श्रेया युगलीना classes से? चलो कौन रेडी है भाई? दिवी रेडी है। चलो एसएफसी से दिवी रेडी है, तो दिवी ट्राई करेगी। तो दिवी अपना माइक ओपन करो ज़रा, देखें कि आपकी आवाज़ हमारे कानों तक पहुंच रही है कि नहीं पहुंच रही है।
Yes sir.
हाँ जी, चलो दिवी है। तो दिवी क्वेश्चन सिंपल सा है कि बड़ा सिंपल सा क्वेश्चन है कि अगर एक सेल है, उस सेल को हमने हाइपरटोनिक सोल्यूशन में पुट कर दिया तो क्या-क्या चेंजेस होने वाले हैं, बताइए।
सर वो सेल श्रिंक हो जाएगा, फ्लेसिड हो जाएगा।
ठीक है, तो सबसे पहले तो आपको बच्चे ये बताना है कि सबसे पहले होगा क्या। श्रिंक तो तब होगा ना जब पानी बाहर निकलेगा, है ना, और पानी बाहर निकलने वाले प्रोसेस को हम क्या बोलते हैं?
एक्सऑस्मोसिस।
एक्सऑस्मोसिस। ठीक है, तो स्टेप बाय स्टेप होगा कि भाई सेल को जब हमने हाइपरटोनिक सोल्यूशन में रखा तो एक्सऑस्मोसिस होगा, और एक्सऑस्मोसिस होने के बाद सेल श्रिंक करता जाएगा, वो फ्लैसिड होता जाएगा, और उस सेल को हम बोल देंगे कि प्लाज्मोलाइज्ड वो सेल हो चुका है। ठीक है, चलो बहुत बढ़िया देवी, अच्छा ट्राई किया आपने, बहुत ही शाबाश बच्चे, बहुत बढ़िया। तो बच्चे मेरे ख्याल से सभी बच्चों को ये चीज समझ में आ गई होगी। अब इसका एग्जैक्ट उल्टा, इसका एग्जैक्ट उल्टा किसमें होने वाला है? हाइपोटोनिक सोल्यूशन में। ठीक है, तो इसका एग्जैक्ट उल्टा फटाफट से हाइपोटोनिक सोल्यूशन में पढ़ लेते हैं। ठीक है, अब इसी को, इसी को क्वेश्चन जो है, ये जो हमारा जो क्वेश्चन था <coughs> इसी को कंटिन्यू करते हैं कि हमारे पास ये क्या है, बीकर है। ठीक है, इस बीकर में जो सोल्यूशन है, सोल्यूशन अब आप लोग बताओगे कैसा सोल्यूशन है, वैसे आपको पता है हाइपोटोनिक बनाने वाले हैं। तो हाइपोटोनिक बनाने के लिए अब हमने क्या किया, थर्टी परसेंट सुक्रोज हमने कहाँ ले लिया बच्चे, बीकर में ले लिया। ठीक है, और हमने जो सेल को पुट किया, ध्यान से समझना, जो हमने सेल को पुट किया वो हमने कौन सा सेल पुट किया इधर, प्लाज्मोलाइज्ड सेल पुट किया। कौन सा सेल, प्लाज्मोलाइज्ड सेल। तो यहाँ पे हमने वो सुकड़ा हुआ है इस तरीके से प्लाज्मोलाइज्ड सेल हमने बना लिया। ठीक है, तो अभी अभी जो हमने बच्चे सेल को प्लाज्मोलाइज किया था, उस प्लाज्मोलाइज्ड सेल को हमने कहाँ डाल दिया, बीकर के अंदर। और उस बीकर के अंदर कैसा सोल्यूशन है बच्चे, थर्टी परसेंट सुक्रोज सोल्यूशन। मतलब कि ये जो सोल्यूशन है बच्चे, ये सोल्यूशन कैसा है, हाइपरटोनिक है कि हाइपोटोनिक है? ये सोल्यूशन कैसा है, हाइपोटोनिक सोल्यूशन। मतलब कि अगर इसका ब्रेकडाउन करें तो थर्टी परसेंट क्या है, शुगर और 70% क्या है? वाटर। और जैसा कि हमें पता है हम हमेशा कंपेयर करते हैं, हाइपोटोनिक सोल्यूशन तो है बट किसके कंपैरिजन में? इसके कंपैरिजन में, इस सेल के कंपैरिजन में। क्यों? तो हम मान लेते हैं कि ये जो सेल है ये सेल प्लाज्मोलाइज होने के बाद सारा पानी निकल गया, तो इसके पास सिर्फ 5% वाटर बचा। कितना परसेंट वाटर बचा? 5% वाटर बचा और 95% अभी भी इसके पास क्या है? शुगर। 5% वाटर कैसे बचा? क्योंकि बच्चे 5% वाटर ऐसे बचा कि वो क्या कर चुका है? प्लाज्मोलिसिस कर चुका है। तो बच्चे हाइपोटोनिक सोल्यूशन बना, सोल्यूशन में 70% वाटर, ध्यान से सुनना, सोल्यूशन में 70% वाटर, सेल के अंदर सिर्फ 5% वाटर। तो बच्चे आप बताओ एक्स ऑस्मोसिस होगा कि एंड ऑस्मोसिस होगा? बताएं भाई, एक्स ऑस्मोसिस होगा कि एंड ऑस्मोसिस होगा? तो सभी को पता चल चुका है एंड ऑस्मोसिस होगा। <coughs> तो यहां पे बच्चे अगला स्टेप हमें क्या मिला कि व्हेनेवर, ध्यान से सेंटेंस सुनना, whenever a plasmolysed cell is kept in hypotonic solution and osmosis, and osmosis takes place, and because of end osmosis takes place the cell will starts to swell up. Cell क्या करने लगेगा बच्चे? स्वेल करने लगेगा। जो बच्चे ब्रैकेट में यहाँ पे टर्जिड लिख रहे हैं, यहाँ पे थोड़ा सा सब्र करो, टर्जिड का मतलब भी समझाएंगे। तो सेल स्वेल अप करने लगेगा और स्वेल, स्वेल अप करने के बाद क्या हो जाएगा? डी प्लाज्मोलाइज्ड। उस सेल को हम क्या बोलेंगे? डीप्लाज्मोलाइज्ड। और इस प्रोसेस का नाम क्या हो जाएगा? डीप्लाज्मोलिसिस। क्या बोलेंगे बच्चे हम? डीप्लाज्मोलिसिस हम बोल देंगे। ठीक है, तो यहाँ पे सिंपल से आप स्टेप समझे कि जब हम एक, ये बच्चे बोर्ड में क्वेश्चन आता है कि सेल, जब प्लाज्मोलाइज्ड सेल को हम हाइपोटोनिक सोल्यूशन में डालेंगे तो क्या होगा? तो end osmosis will takes place, the cell will starts to swell up and it will become normal in shape. Shape कैसा हो जाएगा बच्चे? The cell will become normal in shape and the cell will be now called as deplasmolyzed. क्योंकि पहले ये प्लाज्मोलाइज्ड हुआ था, अब ये कैसा हो गया? डीप्लाज्मोलाइज्ड हो गया। और प्रोसेस का नाम क्या बोल दिया हमने? डीप्लाज्मोलिसिस। ठीक है, अब अगला क्वेश्चन ये है कि अभी तो हमने बच्चे प्लाज्मोलाइज्ड सेल हाइपोटोनिक सोल्यूशन में डाला था, अब हमने क्या किया, एक नॉर्मल सेल हमने कहाँ डाल दिया, ये क्या है बच्चे, नॉर्मल सेल हमने कहाँ डाल दिया, हाइपोटोनिक सोल्यूशन में, ठीक है ना। मुकुल का भी शायद यही क्वेश्चन है। तो हमने हाइपोटोनिक सोल्यूशन में एक नॉर्मल सेल डाल दिया। हाइपोटोनिक का क्या मतलब है कि यहाँ पर सिर्फ पाँच परसेंट हमने क्या ले ली, शुगर, और पचानवे परसेंट हमने क्या ले लिया, वाटर ले लिया, ठीक है। हाइपोटोनिक सोल्यूशन यही होता है, ठीक है, ऊपर हमने लिखा था इस तरीके से। तो यहाँ पर हमने बच्चे पचानवे परसेंट वाटर ले लिया और नॉर्मल सेल है तो नॉर्मल सेल में हमने यहाँ पे एक नॉर्मल सेल का कंसंट्रेशन ले लिया कि भाई फिफ्टी फिफ्टी ले लेते हैं, ठीक है। यहाँ पे फिफ्टी परसेंट हमने क्या ले लिया, शुगर, और यहाँ पर फिफ्टी परसेंट हमने क्या ले लिया, वाटर। तो बच्चे नॉर्मल सेल में पचास परसेंट वाटर है सेल सेप के अंदर और फिफ्टी परसेंट शुगर है, बट क्योंकि इसको हमने हाइपोटोनिक सोल्यूशन में रखा, क्योंकि पानी ज्यादा है, तो कौन सा प्रोसेस होगा बेटा, सभी को पता है, हाइपोटोनिक सोल्यूशन है, पानी बाहर ज्यादा है, तो कौन सा प्रोसेस होगा, एंड ऑस्मोसिस। तो ये हमने क्या करा दिया, एंड ऑस्मोसिस हमने करा दिया। अब एंड ऑस्मोसिस होगा तो सेल अब क्या करने लगेगा, स्वेल अप करने लगेगा, मतलब उसका जो नॉर्मल शेप है उससे ज्यादा वो अब क्या करने लगेगा, स्वेल अप होने लगेगा। और जैसे ही वो स्वेल अप होने लगेगा, यहां हम कंडीशन बोलेंगे कि अब ये सेल क्या हो रहा है बच्चे, टर्जिड होने लगा। और टर्जिड होने की वजह से सेल एक्स्ट्रा अगर पानी जाता गया जाता गया जाता गया अंदर, तो जो उसकी सेल वॉल है, सेल मेम्ब्रेन है, वो प्रेशर की वजह से, क्योंकि पानी बेटा लगातार अंदर जा रहा है, तो प्रेशर की वजह से सेल क्या कर सकता है, बस्ट कर सकता है। और बस्ट होने के बाद अल्टीमेटली क्या हो सकता है, मर भी सकता है। इन द सेम वे अगर हम हाइपरटोनिक सोल्यूशन की बेटा बात करें तो हाइपरटोनिक सोल्यूशन में भी जो सेल है वो श्रिंक कर रहा है, और अगर बहुत ज्यादा श्रिंक कर गया तो भी सेल अल्टीमेटली क्या कर सकता है, मर सकता है। तो दो कंडीशन है, हाइपरटोनिक सोल्यूशन में जो सेल मर रहा है वो श्रिंक करके मर रहा है, बट हाइपोटोनिक सोल्यूशन में जो सेल मर रहा है वो बर्स्ट करके मर रहा है, ठीक है। अब एक्चुअल में होता क्या है इसको समझते हैं, दो मिनट और है फटाफट से। In paper will they tell us this much percent? नहीं बच्चे, एग्जाम में आपको परसेंटेज लिख के नहीं आएगा, एग्जाम में बस ये लिख के आएगा कि a cell is kept in hypotonic solution, या ये लिख के आएगा a cell is kept in hypertonic solution. जैसे ही हाइपो और हाइपर है आपको अंडरस्टूड होना चाहिए कि उसके अपोजिट हो जाएगा सेल के अंदर का कंसंट्रेशन, सिंपल सी बात है, ठीक है। यहाँ पे तो आपको अपने और डिटेल में एक्सप्लेन किया है कि इस तरीके से होगा, ठीक है।
तो एग्जाम में परसेंटेज अगर लिख के आता है तो भी आप सॉल्व कर पाओगे, और अगर हाइपर हाइपो लिख के आता है तो भी आप सॉल्व कर पाओगे। यहाँ पे एक चीज और बेटा फटाफट से यहाँ पे समझना, ये हो गई सेल वॉल, ये हो गई क्या, सेल मेम्ब्रेन। अब बच्चे जब पानी जो है वो अंदर आता जाएगा सेल के, तो ये पानी जो होगा इस सेल मेम्ब्रेन के ऊपर क्या लगा रहा होगा बच्चे, इस सेल मेम्ब्रेन के ऊपर ये वाटर लगा रहा होगा एक प्रेशर। क्या लगा रहा होगा बच्चे, प्रेशर। और इस प्रेशर को हम क्या बोलेंगे, टर्गर प्रेशर। क्या बोलेंगे बेटा हम, टर्गर प्रेशर। ठीक है, अब टर्गर प्रेशर की वजह से सेल क्या करने लगेगा, स्वेल अप करने लगेगा। बट इसके अपोजिट डायरेक्शन में, इसके अपोजिट डायरेक्शन में सेल वॉल क्या लगाएगी, प्रेशर लगाएगी सेल वॉल, ताकि वो बस्ट ना करे, है ना, क्योंकि बस्ट कर जाएगा तो सेल मर जाएगा। तो इसके अपोजिट प्रेशर लगेगा सेल वॉल से, और इसको हम क्या बोलेंगे, वॉल प्रेशर। तो ध्यान से सुनना, जब टर्गर प्रेशर और वॉल प्रेशर बराबर है तो सेल बस्ट नहीं करेगा, बट अगर टर्गर प्रेशर ज्यादा हो जाता है, ग्रेटर हो जाता है वॉल प्रेशर से, तो सेल बस्ट कर जाएगा। और ये तब होगा जब बहुत खतरनाक हाइपोटोनिक सोल्यूशन होगा और बहुत स्पीड के साथ पानी जो है वो अंदर एंटर करता जा रहा होगा, तो वॉल प्रेशर भी कंट्रोल में नहीं आएगा और सेल क्या कर जाएगा, बस्ट कर जाएगा। ठीक है, और नॉर्मल कंडीशन में देखें, नॉर्मल कंडीशन में अगर कोई सेल है तो उसमें तब तक एंड ऑस्मोसिस होता रहेगा जब तक वो सोल्यूशन कैसा ना पहुंच जाए, आइसोटोनिक। और अगर बहुत ज्यादा कंसंट्रेशन होगा तो आइसोटोनिक को भी एक्सीड करके वो आगे बस्ट कर जाएगा। ठीक है, कुछ इस तरीके से हाइपरटोनिक हाइपोटोनिक होते हैं। अभी भी बहुत सारा बचा हुआ है, अभी इसके एग्जाम्पल्स बचे हुए हैं कि प्रैक्टिकल एग्जाम्पल्स क्या हैं इसके, ठीक है ना। तो आ, यहाँ पर इसको हम बाद में डिस्कस करेंगे बच्चे। एक बज चुका है, नमाज का टाइम हो रहा है, तो आज हम यहाँ पर ख़त्म करते हैं। बाकी का मंडे को हम साढ़े बारह बजे सेम टाइम पर इसको शुरू करेंगे, ठीक है ना बच्चे। तो इतना रिवाइज आप लोग बेटा ज़रूर कर लेना, इतना रिवाइज, और अच्छी तरीके से इस चीज़ को रिवाइज आप लोग कर लेना। और वीडियो दिखाई नहीं दे रही है तो Amoeba Classes को जाके पिन कर लेना अगर हम दिखाई नहीं दे रहे हैं, ठीक है। तो रिवाइज करना इसको दोबारा से, अपनी बुक से रीडिंग ज़रूर करना, तभी जाके आपको बहुत अच्छी तरीके से ये tonicity समझ में आएगी। इसकी बहुत सारी एप्लीकेशंस हैं, इन सॉल्यूशंस की बहुत सारी एप्लीकेशंस हैं कि जब हम गरारा करते हैं तो नमक का पानी क्यों लेते हैं, जब आपकी मम्मी किचन में अचार डालती हैं तो अचार के ऊपर नमक को क्यों स्प्रिंकल करते हैं, एग्रीकल्चर फील्ड में हम वीड को मारने के लिए नमक क्यों स्प्रिंकल करते हैं। तो सारे इन सब में कंसेप्ट यही लगेगा जिसको हम डिटेल में मंडे को समझेंगे। कल मेंटी क्विज होगा बच्चे 11 बजे, तो रेडी रहना। 5 क्वेश्चंस आपके इस चैप्टर से पूछे जाएंगे, ठीक है। जिसको जाना है कल रिपोर्ट कार्ड लेने वो जाते रहना, और जो यहाँ अवेलेबल होगा वो मेंटी क्विज खेलेगा, ठीक है बच्चे। तो, आ, यूट्यूब के लिए दी एंड कर देते हैं। तो अगर आपने बच्चे, प्यारे प्यारे बच्चे, मेरे मासूम बच्चों, अगर आपने ये वीडियो यूट्यूब पर अभी तक देख रहे हो और आपको मज़ा आ रहा है तो यूट्यूब के इस Amoeba Classes चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें, बेल आइकन ज़रूर दबाएं और इस वीडियो को लाइक कर कर ज़रूर जाएं। तो तब तक के लिए टाटा बाय बाय, मिलते हैं फिर अगले लेक्चर में। Bye bye.